मैंने स्वयम खेल मंत्रारे को एक पत्र लिखा कि जब तक यह जाच पूरी नहीं हो जाती है तब तक मैं अपने आपको कुष्थी से अलग रखूँगा उस कमेटी के रुपोर्ट के आने का इंतजार नहीं किया और फिर यह धरने पर बैठ गई उन उसने मुझको बैठा करके पूस्ताज की लेकिन मैं कुछ नहीं बोला जो मुझे कहना था कहा मैं नारको के लिए तैयार मैंने किसी कमेटी पर कोई सवाल नहीं उठाए इनके स्टेंड लगातार लगातार बदलते जा रहे हैं भाईयों 18 जनौरी को ये खिलाडी कुछ मुद्दों के लेकर के धरने पर बैठे खेल मंत्राले ने मैंने स्वयम खेल मंत्राले को एक पत्र लिखा कि जब तक ये जाज पूरी नहीं हो जाती है तब तक मैं अपने आपको कुछती से अलग रखूंगा एक जाज कमेटी खेल मंत्राले के नित्युत में बनती है और एक ओलंपिक के नित्युत में बनती है इन खिलाडियों ने उस कमेटी के रुपोर्ट के आने का इंतजार नहीं किया और फिर ये धरने पर बैठ गए सुप्रीम कोर्ट के हस्ताच्चेव के बाद मेरे उपर फाईया लिखी गई मैं कुछ नहीं बोला छेशे घंटे लगातार पुलिस ने मुझको बैठा करके पूच्ताच की लेकिन मैं कुछ नहीं बोला जो मुझे कहना था कहा इनी खिलाडियों ने लगातार ये नार्को टेस्ट की मांग कर रहे थे मैं सुरू में बोलना नहीं चाहता था लेकिन जब हमारे बुजुर्ग जो हरियाना के हैं जो खाब पंचायत के सदस्थ हैं जब मैंने देखा कि बुजुर्गों ने भी ये बात उठाई कि बिजभूर्शन सिंग का नार्को टेस्ट होना चाहिए तो मैंने उन बुजुर्गों के सम्मान में उनका सम्मान करते हुए मैंने कहा कि मैं नार्को टेस्ट के लिए तयार हूँ मैं कहना चाहता हूँ कि अब मैं क्या करूँ मैं जाच के लिए तयार मैं नार्को के लिए तयार मैंने किसी कमेटी पर कोई सवाल नहीं उठाए इनके स्टेंड लगातार लगातार बदलते जा रहे हैं और मुझे नियायलय पर भरोसा है दिल्ली पुलिस की जाच पर भरोसा है और हम कहना चाहते हैं कि प्रतेग देशवासी को हमारी न्याईक प्रक्रिया जो है उस पर भरोसा करना चाहिए ये संचेप में मैंने ये बात इसलिए कही कहने कि कोई आउसकता नहीं महसूस करता था लेकिन इसलिए कही कि जब आज देश को नई पार्लियामेंट मिलने जा रही है क्योंकि इसकी जरूरत थी और जरूरत के हिसाब से ये पार्लियामेंट बनाई गई लेकिन मुझे बहुत दुखवा बहुत दुखवा जब नई पार्लियामेंट का स्वागत करने के बजाए हमारे ये रसलर पार्लियामेंट में कोई पंचायत करना चाहते है मेरा इनसे हाथ जोड़कर के बिंती है आपने आरोप लगाया जाच चल लही है आपने फाई आर लिखाया जाच चल लही है लेकिन ये सोभा नहीं देता है तो मेरी बिंती है कि आप मुझे को गाली दीजिए अगर दिल्ली पुलिस के जाच पर भरोसा नहीं है तो जो भी जाच करवाना चाहिए वो करवाईये उसके लिए हम तयार है मेरा जो भी आरोप प्रत्यारोप आप करना चाहें लेकिन आप भी जानते हैं और पूरा देश जानता है कि कुष्टी के लिए मैंने क्या-क्या नहीं किया जिस समय कुष्टी का मैं अध्यक्ष बना था उस समय केवल तीन टूर्नामेंट होते थे तीन नेशनल होते थे पिछले बर्स आप भी लड़े हैं आप भी आये थे 25 नेशनल हमने कराए हैं एक नेशनल कराने में कम से कम 50 लाक रुपे का कर्चा आता है और बिना किसी सारकारी सायोग के 25-25 नेशनल करा देना यह कोई मामली बात नहीं है पता नहीं कहां से कुष्टी को ग्रहन लग गया कुष्टी को हम कहते हैं किसी का से देखा नहीं गया जहां लगातार इधर 2014 के बाद हमारे खिलाडियों का हमारा हमारे देश का हमारे प्रधान मंतरी का हमारे खेल मंतरी का दुनिया में सराना होता था दुनिया हमारे प्रगत से मैं कुष्टी प्रेमियों से कहना चाहता हूँ दुनिया हमारे प्रगत से अचंभित थी यह क्या हो गया कि जहां हम 15 नंबर पर सोला नंबर पर रहते थे आज लड़कियां हमारी चेंपियंसिब लेकर के आ रही है पहले अस्थान पर आ रही है आज हमारी लड़कियां जापान की लड़कियों को हरा रही है यह किसकी नजर लग गई तो बेड़े बिनर्म सब्दों में निवेधन करना चाहता हूँ जो भी मेरे लिए विवस्ता सुनस्चित करेगी उसका मैं सम्मान करूँगा लेकिन जाने अंजाने कहीं आप इस नई संसत भवन पर जब खुसी मनाने के बजाए धरना परदर्शन की बात करते हैं तो अच्छा नहीं लगता है आज इसी लिए सामने आया हूँ मैं हर फंसले के लिए तयार हूँ देश्वासी जो भी मेरे लिए निश्चित करेंगे मैं उसके लिए तयार हूँ मेरा आप सबों से अग्रा है और आपके परिवार के लोगों से भी अग्रा है आप ठंडे मन से सोचिए आप मुझसे संबंध न रखें कोई बात नहीं है आपकी मर्जी है लेकिन जो देश के लिए गर्व का छण है उस छण में ब्योधान मत पैदा करिए कोई ऐसा संदेश दुनिया को निकल करके ना जाए यही आप से निवेदन करना चाहता हूं और द स्वासियों से निवेदन करना चाहता हूं